हेलो स्टोइंट्स गुड मॉर्निंग आज जाप तो अधा नेक्स टॉपिक करें जानी तो अधा नेक्स चैप्टर करेंगे चैप्टर नहीं में वॉटर जानी पाणी आज जाप इस वीडियो विच गल्द करेंगे पाणी निबारी यानि पाणी इंट्रोडक्शन सेफ और वोल्सम वाटर, सूर्सस वाटर एंड इस यूज एंड नीड्स तो स्टार्ड कर दें इंट्रोडक्शन तो अंधा पाणी की है पाणी मनुखी जिन्द की दाधार है पाणी तो बग्यार जीवन संभव नहीं है सूर्जी परनाडी दाठ ग्रह विच्चो तर्ती एक को एक जहा ग्रह है जित्ती जीवन संभव है एक पाणी दे मजूद की दे कारण ही संभव होया है एक यहा जान्द है कि पाणी तो बिना सब को सुक्य अंदा है पाणी बिना कोजवी नहीं पाणी सा डेव वाड़ी विच्च 70% होंदा है तो एक ता सी इंट्रोडक्शन पाणी क है होना पगल करें सेफ और वोल्सम वाटर दे जानी सुरुख्य ते साप पाणी दे शेहर नो पाणी नदी रही सप्लाई की तयंद है हाला कि नदी दा पाणी परदूशत है इसलिए टाइफर वाग्या पाणी तो पैदा होन बढ़िया बमारियां दा कारण बांद है शेह कामपणी समझाते दे दस्तकत करन तो पैला शेहर दे लोकान शोद्धा ते पाणी दी सप्लाई करन दी शर्त रखे गई सी पर इस देले जर्सी सीटी दे बसनीका नू पाणी दी अदेगी करनी पैणी सी हाला कि जर्सी सीटी दे बसनीका ने पाणी वर्ग विशो ब्याप पीस रोता ले पुकता आण करन तो इनकार कर देता ए बिवाद एदालत में चला गया जज्जा ने साफ अचे पुष्टे पाणी दी प्रवाश देती जज्जा ने किया कि हाला कि ये सही सी कि जरसी शेहर दा पाणी परदूशत पाणी है जरसी शेहर दे बसनीका ले नुकसा पाणी दी पूरी सफाई दी लोड नहीं है पाणी नुन नहा और कप्ड़े तो न पौध्या नो पाणी देन संज्जाई लई साब्णों दी जरूरत नहीं है पाणी तो न आद केवल पीन बाले पाणी नुई साफ अते पौश्टिक बनाना जाना चाहिद है जज्जा ने पाणी दी शुद ता पाणी वीच जुरूरी पाणी दी अदेगी करले मयबूर होने इस तिरा अंद जन्य साफ अते पौश्टिक पाणी दी प्रवाश्य दे होए कि पाणी दे पौश्टिक पूरी तरह खतम नहीं होने चाहिद है वलकि उस दी लोड़ी दी मांतरा विच उपलब्द होने चाहिद है इस दा अर्थ है कि साफ पाणी वीच कुझ हाद ता कर सैनिक पौश्टिक दा तो होने चाहिद है साफ पाणी दे मतलब नहीं कि उस दी परजोग शाला वीच कुझर सैन परक्रियामा दी पालना करके पाणी नूश्ध बनोना चाहिद है साफ आते पौश्टिक पाणी दा अर्थ है पाणी प्रदुशका तो मुक्त होना आते इस मूं क्याल दी वर्तों किती जा सकती है पाणी आते होर करे लूप देशले इस दी वर्तों हुंदी है इस वगल कर दे हाँ पाँ शुद्ध आते साफ पाणी विच की अंतर होंदे हैं ओ पाणी जो नगर निगत दोवारे किसी खास केता दे बसनीका नो टूटी हैं जा किसी होर टंग नाल उपलब्द कराया जांदा है ओ साफ पीन जोग पाणी है पर ओ शुद्ध पाणी नहीं है इस विच को जो रसैनिक पाउस्टिक आते जिमें लून, मैगनेशियम, केल्शियम, कार्बोनेट, वाई कार्बोनेट अते होर भी पाण शामल होंदे हैं पीन बाले साफ पाणी बिचलेट सैनिक तक्तां दी मात्रा, म्यूस पल्ली, स्पेशल्टी द्वारा निरता अर्थ केती होंदी है कि शुद्ध पाणी पुरी तरह शुद्ध है, इस विच नाता खांज होंदेते नाईर सैनिक पाण, एस शुद्ध H2O अते सिर्फ हाइड्रो तक्सीजन दा मिश्रिन है, H2O अजो ए पाणी दा केमिकल फॉर्मूल लग़, इस वगल कर देहांपा सोर्स वाटर, पाणी द पाणी पाणी शुद्ध मैट दीतारल सितिली वरताय जन्दा है, हाला कि यह ठोस अते गैसे वह रूबेच भी उपलब्द है, आसे जान देहांगे तर्तीदा के 70% पाणी दपा आगा जना पाणी है, जिस विच नाईटी सैवन परसंट पाणी स्मुंद्रा ते होर वड़ जाल ग्रहां जपना आराना सुवन दता है, जो कुदर्त मेचा रूप मेचे खारे हाल, जो पीन जोग नहीं, पाणी जो तर्तीदे पीन लेटो कवाय है, सिर्फ 2.4% ही होंदा है, ए पाणी चिल्ला नदिया, मीदे पाणी, टेंकिया, तलाब्बा, आदे माधियं तो प्र कीत्ता जन्दा है, एनना दे जड़े मैथर्स होंदे है, लाग लाग होंदे है, जिमे पाणी ये सोर्स दी गादखे रेट, जानी वर्था दे, एक युद्धा मीई पीन वाले पाणी दा मुखिसरो होते है, ए बैप्टेरिया मुख्त शुद्ध पाणी है, असल वेच मीई दे रूबी तर्थी ते पैंदा है, एक कणुमान चारलाग पाग, तेती सो व्यासी वेट वी लेटर पाणी, समुंत्रा तो प्रती मेंट विच पाह बन जन्दा है, ए बाल च मीई दे रूबे च तर्थी ते देखदा है, सेक्ड गल कर दे हाँपा, ग्राउंड वाट रवच राखवा होंदा है, ओ दुन में रूपा, जिमे की कुदर्ती जा मुनुख अद्वरा बनाए पैये होंदे हाँद, इस तरीकिन राख में पाणी दी वर्तों कित्ती जन्दी है, पीर, खेती बड़े दे बिजले तुपादल लही, इस पाणी दी वर्तों कित्ती जन पाणी परदूशत हो रहा है, क्योंकि सीवरे लाई नाम लुखा ते जन बरादा इशनान करना ना दी रहद खोद अत युगा दी रहद खोद आद दे करना ए पाणी परदूशत हो गया है, इस वो थर्ड गाला उंदे टैंक, स्रोवर पाणी नो स्टोर कान देक स्रोथ है टैंक, ए पारती पिंडा विचे पाणी देकमा तबन स्रोथ है, तो उड़ चिकड़ पौद देया, आते द्राखतने बच्चे रहा है नाला आदव गरना परदूशत हो यंदा, उस वा गल्लों दिया, अंडर ग्रॉण बाटर जाने पुमीगत पाणी, ए पाणी साफ आते पीन जोग है, खुआ, टूटिया, टियोबल्स दिवारतो कर देया, इस लूप मीगत तो किच्चा जा सकता है, फूर्थ है ग्लेशियर, ए पाणी ग्लेशियर दे, तो पिगल के प्राप्त किते यंदा है, पाणी साफ आते पीन जोग है, पहाडी पाणी जातर पहाडी ला पाणी यहाँ, पाणी दे बारतो मुख जातीनों कुदरत दा अनमोल तोफा है, मुख की सिर्ण दोते है, यह सब पाणी दा गटन करदा है, इस पाश्टत औरते मुख की जिवन लेई, पाणी दे मात तानूं दरसाओं दा है, तारती उत्ते हर जीवत जीवनूं पाणी द चर्बी अते गलाइकोजन खत्म हो जन्दियान, अते प्रोटीन देते 50% तक लोप हो जन्दियान, मुख अजे भी जोंदा रह सकते है, हाला कि जेकर मुख की खेमण वाड़ी वीच पाणी दी मातरा 20% या इस तो कट हो जन्दियान, व्यक्ती दा स्रीर पाणी दी कट गर म चैविक तत परदान करता है, पाणी तो बिना पसीनियात पशाव देरू बिचो मुख दे स्रेर बिचो फ्यूल उत्पादानों बाहर कड़ना संभव है, पाणी सिर्फ मुख लई है नहीं, बलकि सारे जीवत जीवने जरूरी है, पाणी दे चकर, बकास, बिजली उत्पा पोजन ही बका सकदा, ना ही पाणी नूँ पोजन, पाणी तो बिना हाजम कर सकदा है, पाणी तो बिना साफ तो सुतरा रहना भी संभव है, इसलिए पाणी दी कमी दा सामना करें के तरी वमारे दा शकारन है, इस दा सारे दित जा सकदा है, तो क्या जन्दा है कि Water is wealth, water is life, we exist because of water, no water, no future मतलब की कहन दिया पाणी धौलत है, पाणी जिन्दकी है आसे पाणी करके हाँ, कोई पाणी नहीं है ता कोई प्विक नहीं है इस तो वाकिन नहीं, एक व्यक्ति नहीं रुजानना दो तो चार पाणी जिरूरत हुन दिया पाणी धियां कई वर्तों हाना, किसे देश दा क्रेलू आते राश्टी बगास पाणी ते पलप्त ता तेंदर पर कर दे है असी पाणी दी वर्तों नूँगे लागला के तरिक्या नाल समझे सकते हैं फस्ट वाकल कर दे अपा क्रेलू वर्तों, एक व्यक्ति नूँँ क्रेलू देशा ले, युरू यानना दो तो तो तिन लेटर पाणी दी जिरूरत हुन दी है पाणी पीन तो लावा, कपड़े तो उन खाणा पकोण नहाओन अते खाण लेए वर्ते यंद है सेकेड हैं दा अत जोग को वर्तों, उत योग्गा नूँ कई उत पादान दे उत पादन लेए पाणी दी जिरूरत हुन दी है पाणी सारे देशा लेए बहुत जरूरी है, जिमें खाण दिया, चिज्जां, कपड़े, गैन्या, फरनीचर, फ्रिजां, टीवी, कुलर, कागजा आदा निरबान करने थार उन्दा संचाई लेए, फसलानों संचाई दी जरूरत है, ता आजम नुखनों अनाय दी पूर्ति होजे, इसलेए खराग फसलान दा बादा पाणी दो संभव नहीं है, आदलों कबीशव दी बिजली उत पादन दे जरूरता बिजली है, पाणी तो बिजली दो पाद पाणी चकर जरूरी है, पाणी दपा आप पाणी दे बगयार नहीं हो सकता, इसले कोई मीन नहीं होबेगा, एक सब तो वड़े मौसमानों अनिजवत अपना आदे बेगा, उस वगलों दिया, फोर एनिमल जानी पशुव लेए, पाणी दे जरूरत है, पाणी दे जरूरत चार तो दास लेटर पाणी दे जरूरत हुन दिया, जदो कोई गानोर जाना, एक सब संताली लेटर पाणी दे जरूरत हुन दिया, एसे तरह एक कोडेल अपनी हो लेए उड़े जाना, चारी तो पजाल लेटर पाणी दे जरूरत हुन दिया, उस वगलों दे फोर ट्रांस पौद्धिया नहीं हो तो पाणी निर्पर करती है। पौद्धिय नाश्ट हो जान दे हैं पाणी तो विला मर जान दे हैं। इसलिए एश पाष्ट्ट की पाणी बहुत महत्तपूर्ण है तो कोई भी जीव पाणी तो बगयर नहीं रह सकता। तो आज जीदा चैप्टर वोटर थेंक यू।